Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि रिसेंटली Canada में क्या ट्रेंड चल रहा है, वीज़ा का क्या ट्रेंड है, बायोमेट्रिक का क्या ट्रेंड है। तो अलग अलग कैटेगरीज़ के वीज़ा को लेकर उसके ट्रेंड को डिस्कस करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप कोई भी Canada का वीज़ा प्लान कर रहे हो, चाहे आप visitor वीज़ा प्लान कर रहे हो, चाहे आप स्टडी वीज़ा या ओपन वर्क परमिट या वर्क परमिट, तो थोड़ा सा आप ट्रेंड को देखते हुए ही प्लान करें। फ़िलहाल जो रिसेंट ट्रेंड चल रहा है वो काफ़ी, उनकी जो Canada की जो प्रोसेसिंग है वो काफ़ी फास्ट है। नो डाउट कि जो बायोमेट्रिक्स है, जो अगर हम visitor वीज़ा की बात करें तो बायोमेट्रिक्स पहले जल्दी आए थे, बायोमेट्रिक्स जल्दी नहीं आते, लेकिन जो रिज़ल्ट हैं वो 10 से 15 दिन के अंदर रिज़ल्ट जो हैं वो आ रहे हैं और रिज़ल्ट काफ़ी पॉजिटिव आ रहे हैं। सेम ही अगर बात करें हम स्टडी वीज़ा की, तो स्टडी वीज़ा में भी बायोमेट्रिक सेम ही आ रहे हैं और जो उसके रिज़ल्ट हैं वो भी काफ़ी फास्ट है। अगर हम कंपेयर करें लास्ट ईयर या उससे लास्ट ईयर लॉकडाउन के बाद डेढ़ डेढ़ साल साल से रिज़ल्ट नहीं आ रहे थे, लेकिन अब रिज़ल्ट काफ़ी फास्ट हैं। लेकिन अगर आपका Canada का स्टडी वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया, आप नेक्स्ट मई इंटेक का रिफ्यूज़, आप सितंबर इंटेक के लिए जा रहे हो और आप प्लान कर रहे हो, सोच रहे हो कि किस कौन सा पीरियड बेस्ट रहेगा, तो उसमें ऐसा कोई वरीड की बात नहीं। अगर आप जुलाई में भी अपना वीज़ा प्लान करते हो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के साथ, तो with in fifteen days twenty days आपका जो रिज़ल्ट वो एक्सपेक्टेड है। वो रिज़ल्ट पॉजिटिव, इट डिपेंड्स कि आपके डॉक्यूमेंट्स कैसे हैं, आपकी एसओपी कैसी है, उसमें क्या क्या आपने मेंशन किया है। सेम ही जो केस है वो लाइक वर्क परमिट में भी ऐसा ही है। अगर आप ओपन वर्क परमिट, जिसको स्पाउस वीज़ा भी बोलते हैं, उसमें भी जो रिजल्ट्स हैं वो 15 to 20 days, 25 days maximum या वन मंथ में आ रहे हैं। कुछ एक रिजल्ट जो मैंने काफ़ी देखे हैं कि वन वीक या टेन डेज़ में भी आ रहे हैं उसके। अगर आप भी Canada का कोई भी visa like visitor visa, study visa, open work permit, work permit plan कर रहे हो, तो प्लीज़ मेक श्योर कि आपकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो प्रॉपर होना चाहिए। हर वीडियो में मैं एक बात बोलता हूँ कि प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन, प्रॉपर प्रेजेंटेशन ही मैटर करता है आपकी फ़ाइल को लेकर। अभी रिसेंटली जो रिज़ल्ट है Canada के काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हैं और काफ़ी फास्ट हैं और इससे भी फास्ट होने वाले हैं आने वाले टाइम में। तो आप रिज़ल्ट का टाइमिंग की टेंशन छोड़ के फ़ाइल को कैसे अच्छे तरीके से लगाना है, काफ़ी उस, उसकी प्रेजेंटेशन कैसे देनी है, उसके ऊपर ध्यान दीजिए। आज की वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करूंगा। नेक्स्ट जल्दी ही एक अच्छा नया वीडियो लेकर आऊँगा। तो तब तक के लिए थैंक यू.